आज हम बात करेंगे Lipoma के बारे में। Lipoma एक बहुत कॉमन कंडीशन है, बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होती है। इसके लिए अलग अलग क्रीम्स यूज़ करते हैं और कुछ लोग टैबलेट भी लेते हैं। तो आज मैं इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा, वीडियो को एंड तक देखिए। स्किन के नीचे जो फैट होता है उससे Lipoma डेवलप होता है। इसे Fatty lump भी कहा जाता है। ये ज़्यादातर arm, forearm, chest, back, neck region पे ग्रो होता है। Lipoma मोस्टली ओबेस, डायबिटिक लोगों में देखा जाता है, जिनका वेट बहुत ज़्यादा है, कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा हुआ है, सेडेंट्री लाइफस्टाइल है। Lipoma soft, mobile, painless growth होती है। ये किसी भी मेडिसिन या क्रीम से ठीक नहीं हो सकती, इसे सिर्फ surgically ही रिमूव किया जा सकता है। अगर ये सिंगल स्मॉल ग्रोथ है तो इसे रिमूव मत कराइए, लेकिन अगर इसकी ग्रोथ ज़्यादा ही बढ़ जाए और अगर ये एक से ज़्यादा डेवलप हो जाए तो इसे रिमूव करा दीजिए। एक बात जान लीजिए कि ये कंडीशन किसी भी क्रीम, टैबलेट या स्टेरॉयडल इंजेक्शन से ठीक नहीं हो सकती, इसके लिए सिर्फ सर्जरी ही करानी पड़ेगी। तो अगर कोई आपको किसी क्रीम को इस्तेमाल करने की सलाह दे फिर भी क्रीम का इस्तेमाल मत कीजिए, क्योंकि उससे आपको कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को Like कीजिए, share कीजिए और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को subscribe कीजिए। Thank you.